हम लोग आपी निकल गए हैं गोर के बोरोशुना मुस्जित से अभी टाइम हो रहा है दो पहर के दो बाज के 42 मिनिट एंड अभी जा रहे हैं सेलामी दरवाजे के दरफ बस हम लोग अभी पहुँच गए है सेलामी दरवाजा या दाखिल दरवाजा भी बोलते है इसको आगे दिख रहा होगा आप लोगों को अभी हम लोग पहुच गए हैं दाखिल दरवाजा में यह आप लोगों को बोर्ड में दिखा रहा है इधर भी कुछ लिखा है उपर में हिंदी में और नीचे इंग्लिश में बस आपको एक बर में दिखा देता हूँ फुरा ओभर वीव इधर का यह दाखिल दर्वाजा बार्भाक शाह के आमल पे बनाये गया था नियर अबाउट 1459 टू 74 एडी और इसको सेलामी दर्वाजा भी बोला जाता है क्यूंके जब राजा या कोई सुल्तन लोग इधर आते थे तब यह दर्वाजा के दोनों साइट से बंधू या कामान तोक के सेलाम करने का रेवास था इसी नाम से यह दर्वाजा को सेलामी दर्वाजा भी बोला जाता है यह जो लेफ्ट साइड में और राइट साइड में आपको दिख रहा है यह दोनों साइड में बहुत सारे चाम कदर रहते हैं यह जो आवाज मिल रहे हैं आपको मैं थोड़ा स सुनाने का ट्राइ करता हूए इधर बहुत सरे चम कदर रहते है उपर में पटफीला अभी नहीं जा सकता क्योंकि इसना खतरनक तरीके से आते हैं उपर से यह मैं आ गया दाखिल दरवाजा का जो साइट से एंट्री किया था उसका ओपोजीट साइट बीन से नौर्थ फेसिंग है यह नौर्थन एंट्री गेट है तो यह वाले गेट के यह वाले साइट से एंट्री होके गोड में एंट्री होता है मैं ट्राइ करता हूँ थोड़ा ऊपर चड़ने का मैं आपको दिखाता हूँ उपर से परस्ट मैं यह उपर चड़ रहा हूँ आपको इसका राइट साइड वाला व्यू भी दिखाने के लिए यह वाला देखो आप दाखिल दरवाज़ा का जो लेफ साइड है लेफ साइड वाला व्यू इधर एक जील भी है पहले नहीं था अभी बनाया गया है यह वाला जील पीछे वाला हम लोग अपी निकल गए है गोड के दाखिल दरवाज़ा से अभी जा रहे है फिरोज मिनर के तरफ और इधर देखो कितना अच्छा लग रहा है यह जील देखो आप लोग यह वाला सीन कितना अच्छा लग रहा है इधर एक नाव खरे है और उधर एक नाव जा भी रहा है दिस इस दा ब्यूटी ओफ मार्दा यह एक जामन पे राजा स्वाशन के टाइम पे वांगला भी हरु विश्या का राज़ानी भी अतलब कैपिटल भी हुआ कर दगा यह आप लोगों को दिख रहा होगा राइट साइड में फिरोज मीनार बस हम लोग पहुचने ही वाले है यह मीनार में पहले चरने देता था बट अभी मीनार का जो स्टेयार केस में स्टेफ से उसका हाला अच्छा नहीं है तो दरवजा में लॉक लगा रहता है बस अंदर जा सकते बट उपर नहीं चरने देते हैं यह मीनार का अब हम अंदर जा रहे हैं यह आपको दिख रहा है यह फिरोज मीनार है बोर्ड लगा हुआ एदर यह फिरोज मीनार बनाया गया था दिरिंग टाइम आफ सहे फुद्दिन फिरोज जो सुल्तान बना था बाइकिलिंग बर्बक्षा इन पिरियोड ओफ 1486-1489 AD यह जो मीनार है इसका टोटाल हाइड 25.6 मिटर है और टोटाल इसके अंदर 73 स्टेप्स है पहले इसके अंदर चाड़ने देता था बट नियार अबाउट 12-15 यार्स बैक इसके उपर चाड़ने नहीं देते हैं अभी इसको बंद कर दिया गया है क्योंकि इसके अंदर में जो स्टेप्स से उसका सिचुएशन अच्छा नहीं है अभी इसके उपर नहीं चरने देते हैं ताकि कोई भी इंसीडेंट या एक्सिडेंट को एवाइट करने के लिए यह में मिनार के चारों तरफ से कौवर करके आपको दीखाने क्या कोशिश करता हूं हम लोग अभी निकल गए है गोर के फिरोज मिनार से और जा रहे हैं टूवर्ड्स कदम रोशुल मस्जीद उस साइड में बाइश गजीवाल और बॉलल बाती भी है जो मैं नेक्स्ट वीडियो में कवर करने वाला हूं तो बस आप ये वीडियो में बने रही है एंड प्लीज दू सब्सक्राइब लाइक कॉमेंट अन शेयर आप लोग देख रहे हो बट सब्सक्राइब नहीं कर रहे हो सब्सक्राइब कर देना प्लीज चैनल को और नोटिफिकेशन बेल को भी क्लिक करके रखना ताकि नेक्स्ट जो वीडियो डालूंगा उसका नोटिफिकेशन आपको प्रोपर टाइम पर मिल जाए यह हम पहुँच गये है कदम रसुल मस्जीद आप लोगों को दीख रहा होगा लेप्ट साइड में अभी हम लोग अंदर जाने वाले है कदम रसुल मस्जीद के मैं बाइक इधर पीछे खरा कर दिया और बस अंदर चलते हैं मैं अप लोगों को थोड़ा इधर का बोर्ड़ भी दिखा देता हूँ इधर बोर्ड का वीजिबिलिटी थोड़ा कम हैं अभी चलते हैं अंदर और मैं दिखा तो अप लोगों को अंदर में क्या है ये जो आप लोगों को सामने जस्ट लेप साइड में दिख रहा है सिधा दाट इस दाट फटेखा स्टॉम फटेखा वास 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 दिलवर्खा दिलवर्खा वास अरांग जेफ जेनरल वास अक्शली सेंट बाइब आप एंपेरर तो किल स्ट शाहनिया मतुल्ला ये जो राइट साइड में आप लोगों को दिख रहा है इधर फटेखा का समाधी है मैं अभी शू पहन के हूँ तो बस अंदर नहीं गया ये राइट साइड में जो आप लोगों को दिख रहा है ये उस जमाने पे पांथ शाला बनाया गया था मतलब बाहर से कोई लोग अगर आए तो इधर रेस्ट लेने के लिए मैं आप लोगों को थोड़ा अंदर से भी दिखाता हूँ आभी तो फिलाल ये डिव टू नॉन मेंटेनेंस मतलब तूट चुका है बहुत जगा से इसके सामने जो आर्किटेक्चर आप लोगों को ये दिख रहा है ये बोला जाता है कि इसके अंदर में आप लोगों को सामने अभी दिख रहा है और ये एक चार गंबूज वाला आकिटेक्चर है जिसके अंदर आप लोगों को फूट्प्रिंट है के अभी बस निकल रहे है कदम रसूल मस्जीद से और लेट्स मीट अट नेक्स व्लोग प्लीस दो लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब थैंक्स वर वाचिंग